Tula राशि वाले दोस्तों, शनि का rashi parivartan हो चुका है। शनि ने rashi parivartan से आपको आपकी राशि पर चल रहे चतुर्थ ढैया से मुक्ति प्रदान कर दी है। आपकी राशि के लिए यह सकारात्मक परिवर्तन है। गुरु के rashi parivartan से सबसे बड़ा सकारात्मक परिवर्तन होगा जो आपको बदहाली से बाहर निकालेगा, आर्थिक स्थिति को बेहतर बनाएगा। नमस्कार दोस्तों, मैं एस्ट्रोलॉजर राजेश कालिया हार्दिक स्वागत करता हूं आपका अपने YouTube channel Akshitastro Master में। मेरे Tula राशि वाले दोस्तों, कैसे हो? मेरे वह दोस्त जो ठीक नहीं है, चिंता का कोई विषय नहीं है। गुरु के rashi parivartan से आप शारीरिक और मानसिक रूप से स्वस्थ एवं मजबूत के साथ आर्थिक रूप से भी सशक्त बनेंगे, क्योंकि लंबे समय से धनकारक गुरु का छठे भाव पर संचार नकारात्मक ऊर्जा पैदा कर रहा है। आय से अधिक व्यय तनाव पैदा कर रहे हैं। जीवन यापन के लिए दूसरों से ब्याज पर धन मांगने तक की नौबत पैदा हो रखी है। इच्छाओं की पूर्ति के लिए ऋण लेना पड़ रहा है। अब गुरु के rashi parivartan से आप ब्याज से नहीं, अपने दम पर वस्तुएं खरीदेंगे, आर्थिक रूप से मजबूत बनेंगे। व्यापारी दोस्तों के व्यापार में वृद्धि होगी, हर कार्य में सफलता मिलेगी, धन, सुख, शांति, स्वास्थ्य और समृद्धि आएगी। विस्तार से सब पर चर्चा करेंगे। गुरु एक ही राशि पर तेरह माह संचार करता है, इसलिए बाईस अप्रैल से आगे आने वाला एक वर्ष प्लस एक महीना गुरु के संबंध में महत्वपूर्ण रहने वाला है। बाईस अप्रैल को गुरु बाधक स्थान से मुक्त होकर आगे बढ़ जाएगा तथा सप्तम भाव में प्रवेश कर जाएगा। बाधक स्थान से गुरु के मुक्त होने से विघ्न, बाधा और विपत्तियों का नाश होगा। पिछले समय से जीवन में पेश आ रही परेशानियों से राहत मिलेगी, मानसिक रूप से मजबूत बनेंगे, शत्रुओं की संख्या में कमी आएगी। दाम्पत्य जीवन और संतान क्षेत्र पर सकारात्मक परिवर्तन आएगा। जीवन साथी के सुख, स्नेह, सहयोग, स्वास्थ्य और स्वभाव पर बेहतर प्रभाव देखने को मिलेगा। दाम्पत्य सुखों में वृद्धि होगी। पति पत्नी में पुराने गिले शिकवे या मन मुटाव दूर होंगे। लंबे समय से शादी विवाह के लिए प्रयासरत अविवाहित दोस्तों के प्रयास सफल होंगे तथा विवाह के रास्ते पेश आ रही अड़चने दूर होंगी। विवाह सुख शांति पूर्वक संपन्न होगा। प्रेम विवाह के इच्छुक प्रेमियों की इच्छा पूर्ण होगी। सप्तम भाव पर गुरु का संचार व्यापारी दोस्तों के लिए लाभप्रद रहेगा। पिछले समय से सुस्त और ठंडे पड़े व्यापार में अचानक से तेजी देखने को मिलेगी। जीवन साथी और भागीदार के माध्यम से भी व्यापार में लाभ के योग बनेंगे। भागीदारी के रूप में कोई कार्य करने जा रहे हैं तो बाईस अप्रैल के बाद करना अधिक लाभप्रद रहेगा। लंबे समय से आपकी राशि का सप्तम भाव राहु एवं केतु के प्रभाव क्षेत्र में चल रहा है। अब गुरु के आने से राहु केतु के कुप्रभाव में काफी हद तक कमी आएगी। भागीदार के साथ कोई गतिरोध है तो वह भी दूर होंगे। भागीदार के साथ संबंधों में मधुरता आएगी। सप्तम भाव पर गुरु का संचार इसलिए भी महत्वपूर्ण है क्योंकि सप्तम भाव से गुरु की तीन महत्वपूर्ण भावों प्रथम, तृतीय और एकादश भाव पर दृष्टि पड़ती है। गुरु की जहां जहां पर दृष्टि पड़ती है उस भाव से संबंधित भी शुभ फलों में अत्यधिक वृद्धि करती है, अमृत समान कार्य करती है। प्रथम भाव अर्थात आपकी राशि पर गुरु की दृष्टि आपके सौंदर्य और व्यक्तित्व में निखार पैदा करेगी। राहु केतु के प्रभाव से विचारों में बनी हुई नकारात्मकता काफी हद तक दूर हो जाएगी। राहु के प्रभाव से अगर चेहरे पर कोई दाग धब्बे आ गए हैं तो वह भी दूर होंगे। राशि पर गुरु के प्रभाव से विचारों में शुद्धता के साथ सोच सकारात्मक बनेगी। सकारात्मक सोच स्वास्थ्य को प्रफुल्लित बनाए रखेगी। आप शारीरिक और मानसिक रूप से स्वस्थ, मजबूत और प्रसन्नता की अनुभूति करेंगे। जोश, उत्साह, उमंग और ऊर्जा शक्ति युक्त दिखाई देंगे। झूठा कलंक, दोष, रोष और बदनामी सब मिट जाएंगे। राशि पर गुरु की दृष्टि से राशि मजबूत स्थिति में आ जाएगी। इससे समाज में लोकप्रियता बढ़ेगी। यश, कीर्ति तथा प्रतिष्ठा चारों तरफ फैलेगी। बुद्धि बल, ज्ञान और विवेक शक्ति में वृद्धि होगी। तृतीय भाव पर गुरु की दृष्टि आपके आत्मविश्वास को मजबूती प्रदान करेगी। आपका अपने प्रति विश्वास, बुलंद इरादे और उच्च मनोबल कुछ नया करने और जोखिम लेने के उद्देश्य से उपयोगी साबित होगा। साहसपूर्ण और जोखिमपूर्ण कार्यों को सरलता से अंजाम देंगे। तृतीय भाव का संबंध लेखन और संचार कार्यों से भी है, इसलिए मेरे वह दोस्त जो लेखन एवं संचार कार्यों से जुड़े हैं, ब्लॉग, यूट्यूब, फेसबुक या अन्य सोशल मीडिया से जुड़कर रोजगार करते हैं, गुरु की यह दृष्टि उन्हें अतीत सफलता दिलाएगी। मेहनत, बौद्धिक योग्यता, ज्ञान, सूझबूझ और क्रिएटिविटी से अपने क्षेत्र में बहुत अच्छा कार्य करेंगे। आपकी राशि का तृतीय भाव गुरु का अपना भाव है, इसलिए गुरु की यह दृष्टि और अधिक महत्वपूर्ण बन गई है। लेखन भाव अपने भाव पर गुरु की दृष्टि से आपकी लेखनी प्रभावित करने वाली होगी। लोग आपकी लेखनी की प्रशंसा करेंगे। सोशल मीडिया पर नेम और फेम बढ़ेगा। व्यापारी दोस्त अपने कार्य व्यापार का विस्तार ऑनलाइन के माध्यम से करेंगे। कार्य व्यापार में नई विचारधारा, नई योजनाओं को जन्म देगी। घर से दूर दराज के इलाकों में कार्य व्यापार का विस्तार संभव है। व्यापारी दोस्त कार्य व्यापार के सिलसिले में छोटी बड़ी यात्राएं भी करेंगे जो कि लाभप्रद रहेगी। शादीशुदा दोस्त जीवन साथी के साथ यात्रा करेंगे। भाई बहनों और पड़ोसियों के साथ भी संबंधों में मधुरता बनेगी। Tula राशि वाले वह दोस्त जो पिछले समय से कानों से संबंधित किसी समस्या से जूझ रहे हैं, वह उस समस्या से काफी हद तक बाहर आ जाएंगे। दोस्तों, बात करें एकादश भाव पर गुरु की दृष्टि के, तो यह दृष्टि अत्यधिक उत्तम रहेगी जो आपको बदहाली से बाहर निकालेगी। लगातार नीचे की ओर जा रहा आर्थिक ग्राफ ऊंचाइयों के नए रिकॉर्ड बनाएगा तथा ऊपर की ओर चलना शुरू कर देगा। एकादश भाव हमारी डिजायर, गेन, सक्सेस और प्रॉफिट से संबंधित बहुत महत्वपूर्ण भाव है। इस भाव से बड़े भाई बहनों और मित्रों का भी विचार किया जाता है। इस भाव पर गुरु की दृष्टि से आर्थिक उन्नति, लाभ और सफलता को बल मिलेगा। आपकी एकाग्रता भी अपने आय संबंधित लक्ष्यों पर बनी रहेगी तथा काफी हद तक अपने लक्ष्यों को हासिल करने में सफल भी रहेंगे। बड़े भाई बहनों और मित्रों के माध्यम से भी लाभ के योग बनेंगे। व्यापार भाव पर स्थित होकर गुरु की लाभ भाव पर दृष्टि व्यापारी दोस्तों के लिए विशेष रूप से लाभप्रद रहेगी। किसी भी कार्य में हाथ डालेंगे, लाभ की संभावनाएं प्रबल बनेगी। व्यापारी दोस्तों की पांचों नहीं दसों उंगलियां घी में रहेंगी। आय और लाभ की स्थिति अत्यधिक मजबूत बनेगी। आप कोई भी कार्य व्यापार शुरू करना चाहते हैं या पुराने व्यापार में नया निवेश करना चाहते हैं तो 22 अप्रैल के बाद करना अधिक लाभप्रद रहेगा। गुरु संतान कारक भी है। गुरु की शुभता संतान के माध्यम से भी लाभ के योग बनाएगी। वर्ष के अंत में अक्टूबर माह तक गुरु और राहु का युति योग बनेगा, इसलिए इस अवधि तक सोच विचार कर कार्य करें। अक्टूबर माह में राहु rashi parivartan कर छठे भाव में प्रवेश कर जाएगा। अब गुरु के और अधिक बेहतर परिणाम देखने को मिलेंगे। छठे भाव पर राहु भी शत्रुनाशक का कार्य करेगा। दोनों का संचार उत्तम बना रहेगा, इसलिए आने वाला समय आपके लिए गेम चेंजर साबित होगा। गोल्डन पीरियड कह दे तो कोई बड़ी बात नहीं है। इसलिए जाते जाते कमेंट बॉक्स में गुरु की जय जयकार अवश्य करें। आपको यह वीडियो कैसी लगी कृपया लाइक, शेयर, कमेंट्स और सब्सक्राइब करना ना भूलें। धन्यवाद।